तो लगातार सबरीमाला मामले पर हमारी नजर बनी हुई है। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला जो है वो लगातार जो पॉइंट्स हैं वो आ रहे हैं, फैसला वो सुना सुना रहा है कोर्ट। इसमें ये कहा है कि जो बड़ी संविधान पीठ है उसको ये मामला रेफर किया गया है। लेकिन भूमाता ब्रिगेड की तृप्ति देसाई क्या कुछ कह रही हैं, जरा ये भी सुन लेते हैं।
और हिंसा हो सकती है, इस निर्णय का विरोध हो सकता है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने अगर लार्जर बेंच के यहाँ पे ये अगर निर्णय सौंपा है तो मुझे लार्जर बेंच के ऊपर विश्वास है, लेकिन जल्द निर्णय होना चाहिए क्योंकि ये फेस्टिवल आने वाला है और इसमें महिलाओं को जो दर्शन का अधिकार मिलना चाहिए वो तुरंत मिलना चाहिए। तो इस निर्णय का हम स्वागत करते हैं। लार्जर बेंच जो निर्णय देगा वो संविधान ने दिया हुआ अधिकार फिर से महिलाओं को मिलवा कर देगा।
तो लगातार इस मुहिम को जो उठाते रहे हैं महिला संगठन, उनको कहीं उम्मीद नजर आती है कि अगर बड़ी संवैधानिक पीठ को भी इस मामले को भेजा जा रहा है तो वहां से भी फैसला उन्हीं के पक्ष में आएगा। आपको बता दें कि दो हज़ार अठारह में सर्वोच्च अदालत ने साफ ये कहा था कि महिलाओं को उम्र के आधार पर किसी भी मंदिर में जाने से रोका नहीं जा सकता, ये उनका मौलिक अधिकार है। मोहित बख्शी हमारे साथ, हमारे सहयोगी सुप्रीम कोर्ट से जुड़े हुए हैं। मोहित, और क्या कुछ अपडेट मिल रही है इस पूरे मामले पर?
देखिए, अब उन तीन जजेस के नाम आ रहे हैं जो लार्जर बेंच पे में भेजने के पक्षधर हैं, वो हैं सी जे आई ने खुद ये बात कही है, इंदु मल्होत्रा जो जस्टिस हैं उन्होंने ये बात कही है, और खानविलकर, वो जस्टिस खानविलकर भी ये बात कह रहे हैं कि इसको लार्जर बेंच में भेजना चाहिए और तीन दो से ये लार्जर बेंच में गया है। और जस्टिस चंद्रचूड़ और जस्ट, जस्टिस चंद्रचूड़ के साथ साथ जस्टिस नरीमन, ये दो लोग थे जो इस पक्ष में नहीं थे, लेकिन तीन दो से अब ये मामला जो है लार्जर बेंच में भेज दिया गया। और सबसे बड़ी बात ये कही गई है कि ये सिर्फ इसी मंदिर से जुड़ा हुआ मामला नहीं है, इसमें और
जहां तक इंदु मल्होत्रा की आप बात कर रहे हैं मोहित बख्शी, बिल्कुल पिछली बार भी वही इकलौती थी महिला, चूंकि वो इस बेंच की अगर बात करें तो इकलौती महिला वही है और उन्होंने पिछली बार भी विरोध किया था।
जी
ये भी कहा गया था उनकी ओर से कि धर्म के मामले में कोर्ट को दखल नहीं देना चाहिए। और अभी आप कह रहे हैं कि ये जो तीन दो की यहाँ पर रेशो है तो इसमें इसमें भी इंदु मल्होत्रा ने वही सेम चीज रिपीट की है।
जी इंदु मल्होत्रा ने ही पिछली बार भी कहा था, चार एक से फैसला आया था और इंदु मल्होत्रा, जस्टिस इंदु मल्होत्रा ये कह रही थी कि उन्होंने पूरी बात अपनी विस्तार से अपने जजमेंट में दी थी कि क्यों वो इसकी पक्षधर नहीं है, अपने उस फैसले के पक्ष में क्यों नहीं थी। और अभी भी जो लार्जर बेंच को भेजने की बात है उसमें भी जस्टिस इंदु मल्होत्रा का नाम है और खुद सी जे आई भी यही चाहते थे और तीन दो के आधार पर अब ये भेज दिया गया है।
जी
और ये सबसे अहम ये है कि कोर्ट ने कहा कि सिर्फ ये नहीं कि इसी मंदिर में एंट्री, बल्कि बाकी धर्मों की जो रीतियां हैं उनको भी कहीं ना कहीं इससे प्रभाव पड़ेगा, इसीलिए इसी के चलते जो है ये अब फैसला लार्जर बेंच को भेजा जा रहा है।
बिल्कुल जी मोहित।
जी।